उत्तर प्रदेश उन्नाओ रथा कतित हमला वारो द्वारा महिरा पत्रकार पर किया गया जानलेवा हमला उन्नाज जन्पत के भारती पत्रकार महा सभा के संगठन की ओर से भारती पत्रकार महिला अधिकारी पदा अधिकारी मित्रगड सदस्यगड सम्माईत पत्रकार साथियो दोरा मुक्ष मंत्री योगी अधिनास जी को संबोधित कर जिरा अधिकारी उन्नाव को ग्यापन पत्र सौपा इसमें आपका उताद चले की विकत 1 स्टमबर 2021 को पर्देश की राजधानी लखनव में ही महिला पत्रकार मुस्कान पर पत्ताकतित हमलावारों दोरा किया गया जानलेवा हमले की घटना को अति निंदी है इस पर भारती पत्रकार महासभा पडिवार के पतादिकारी एवं सम्मानित पत्रकार साथी को घोर निंदा करते हुए जिरा दिकारी उन्नाव को ग्यापन सौपा गया आय दिन पत्रकारों पर होर है उत्पिरन पर रोक लगाने एवं लोगतंदर के चौते इस्तंब को स्रच्छित रखने की सासंद्वारा प्रसासंद्वारा न्याय की गोहल लगाई और यह भी कहा गया अगर न्याय नहीं मिला तो आगे की कारवाई करेंगे धन्ना प्रदसन क करेंगे इसमें आये हुए पत्रकार को रूप में परतेश अध्यच जैनम नगवी मुहमद जमाल चुनाई नासीर अहमद खान वाज जमाल आरिफ अली शेख अनवार साफी आसीश सुकला एड़्वेकेट शड़कमार पांडे दिलसाथ अहमद आज लोग मौजूद रहे कि यहां आये तो किस विशे में आये क्या मेटर है आपका अक्स्तर देखा जाता है कि पत्रकारों के उपर गलत इल्जाम लगा करके मुगतमे लगाना या उनको पीलित करना परसासन द्वारा पीलित किया जाता है या जो पुलिस द्वारा पीलित किया जाता है अक्स्तर जाल में हम पत्रकारों को जोका गया है लेकिन ये बात गलत है इसी कड़ी में लेकर के हम मुश्कान जी की बात करेंगे लखनों पर जिन पर चाटू मार कर जानलेवा हमला किया गया और उन अपराधियों को अभी तक कोई गिरफतारी उनकी नहीं ना उनके पर कोई कारवाई की यहां पर सारे संगतन थारति पात्रकार महासाबह के संगतन के लो जिला अधिकारी के आहें तो किस विशे में आए हैं हम आये हैं हम आया है में चीट्रों बारा मंकी की जो महिलापत्रकार है मुस्कान जी उनके उपर जो चाकू से हमला हुआ है और इसके पहले अन्य तमाम प्रकार की घटाएं पत्रकारों के साथ फर्जी मुगदमें पत्रकारों को मलज्या अफमानित करना अधिकालियों के दवारा अफमानित करना ऐसे तमाम भिशे हैं जिन पर लेकर के लंभीता से लिया और पूरा पूरेश यहां तक है हमारा सख्जों कई प्रांतों में है उन सभी लोगों ने इस पर शंयान लिया और आज हमारे पूरेश में सभी जिलों से हमारे भार्ती-पत्रकार महातबा के सभी साथिगा जियम को एक ज्याबं प्रेशित कर रहे हैं जिसमें पीडित महिला पत्रका अगर इसके ग्यापन देने के बाद भी कोई कारवाय नहीं हुई तो संगठन क्या करेंगा हम अपनी बात यहां से लगनों जाकर के मुक्पंत्री आवास तक जाकर के धन्ना प्रदेशन करेंगे पूरे प्रदेश में हमारे साथी हर जेगे इस मसले को लेकर के या पत्रकाव